नमस्कार दोस्तों, HAPPY STUDY ZONE में आपका स्वागत है। और आज हम देखने वाले हैं मैथ का 20 क्वेश्चन। और जैसे कि आपको पता है कि टोटल तीन तीन मार्क्स का पूछा जाना है, यानी कि 60 मार्क्स के लिए ये सेशन हम लोग देखने वाले हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त सेशन रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन है कि 43 का वर्ग ज्ञात करें, यानी कि 43 का आपको स्क्वायर बताना है। 43 का स्क्वायर क्या होगा, तो 43 का स्क्वायर आप मल्टीप्लाई करके इसका आंसर निकाल सकते हैं, कितना हो जाएगा। तो बड़ी आसानी से ट्रिक से भी निकाल सकते हैं। कैसे ट्रिक है, तीन तिया नौ, चार तिया बारह, चार तिया बारह दूनी चौबीस, चार कैरी दो, उसके बाद चार चौके सोलह, दो अठारह, यानी कि अठारह उनचास इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। आप जैसे भी निकाल सकते हैं, कई सारे मेथड होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। और ये भी काफ़ी इजी है, थोड़ा सा बस आपको दिमाग लगाना है इसमें कि ए और बी एक साथ 25 दिनों में काम करते हैं और ए अकेले काम करते हुए 40 दिनों में पूरा कर सकता है। बी को अकेले उस काम को आधा भाग करने के लिए कितने दिन लगेंगे। तो देखिए काफ़ी इजी होते हैं ऐसे प्रश्न पर, थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा और बड़ी आसानी से आप निकाल सकते हैं। तो चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर ये बोला हुआ है कि ए और बी कितने दिन में कर सकते हैं, तो आप कह सकते हैं कि 25 दिनों में कर सकते हैं। और ए अकेले कितना दिन में कर सकता है, तो यहाँ पर दिया हुआ है कि ए अकेले 40 दिन में कर सकता है। दोनों का जब हम एलसीएम निकाल ले रहे होंगे तो कितना निकलेगा, तो कहेंगे कि 200 निकल जाएगा। 200 इसका क्या निकल जाएगा, एलसीएम निकल जाएगा। और 25 अट्ठे 200 यानी कि 8 बार में, और ये 40 कितना बार में, तो 5 बार में। आप कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। तो आप देखिए क्या कि यहाँ ए का वैल्यू आपके सामने कितना निकल कर आ गया, 5 निकल कर आ गया। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ देता कि बी का कैपेसिटी कितना हो जाएगा, तो देखिए 5 को माइनस कर देंगे तो कितना निकल कर आ जाएगा, तो आप कहेंगे 3 निकल कर आ जाएगा। और यहाँ पे पूछा हुआ है कि आधा, उसके आधा भाग को करने में बी को कितना समय लगेगा, तो यहाँ पे टोटल वर्क कितना है, तो आप कहेंगे कि टोटल 200 है। टोटल 200 है तो इसका आधा कितना हो जाएगा, हो जाएगा तो आप कहेंगे कि 100 हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद बी का कैपेसिटी कितना है, तो देखिए बी का हमने निकाल लिया था, चूँकि ए का कितना है 5 है और ए और बी का कितना है 8 है, तो आप 5 इसमें माइनस जैसे ही करेंगे 3 आपको मिल जाएगा। यानी कि हम कह सकते हैं बी कितना दिन में कर लेगा, तो 100/3 इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, राइट। और ऑप्शन ऐसा दिखाई भी दे रहा है आपको, कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का उत्तर है। जितने भी आप डी आंसर कर रहे हैं डी इज करेक्ट वन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और ये भी ईजी है, बस थोड़ा सा आप इसमें फॉर्मूला वगैरह लगा सकते हैं। देखिए पहले क्या है कि एक आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, तो आयत का फॉर्मूला पता होना चाहिए क्षेत्रफल का। इसका विकर्ण यानी कि डायगोनल कितना है, 74 सेंटीमीटर है और इसकी एक भुजा कितनी है, तो ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर है। अब देखिए बहुत ही आसानी से सबसे पहले एक आयत हम ड्रॉ करते हैं। ठीक है, तो ये रहा आयत और इसका एक विकर्ण दिया हुआ है। ठीक है, विकर्ण का वैल्यू दिया हुआ है जी। विकर्ण किसे कहते हैं, तो देखिए ये वाला जो पार्ट होता है ना, इसको विकर्ण यानी कि डायगोनल कहते हैं और इसका वैल्यू दिया हुआ है 74 सेंटीमीटर दिया हुआ है। और क्या दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि यहाँ पर 24 सेंटीमीटर दिया हुआ है, इसकी एक भुजा दिया हुआ है, एक भुजा दिया हुआ है, कोई भी भुजा हो सकता है। अब देखिए ये वाला निकालने के लिए या तो परपेंडिकुलर निकालिए या तो आप बेस निकालिए, कुछ भी निकाल लीजिए। तो अल्टीमेटली आपको करना क्या पड़ेगा, मान के चलिए मुझे, हम मान लेते हैं, चलिए इसका हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी। अगर मान के चलिए हमें बी सी निकालना है तो आप क्या करेंगे, आप कह सकते हैं कि पाइथागोरस पर मैं आप लगाएंगे, चूँकि ये क्या हो जाएगा, इसका कर्ण हो जाएगा, इसका ये आधार है, इसका लंब है, तो आप समझ लीजिए कि हम लंब निकाल रहे हैं। तो लंब निकालने के लिए आप क्या करेंगे, यानी कि आप कहेंगे कि H square minus B square हो जाएगा, तो एच स्क्वायर आपके सामने कितना है, तो आप कहेंगे कि सेवेंटी फोर का स्क्वायर हो जाएगा और माइनस कितना करेंगे तो आप कहेंगे कि ट्वेंटी फोर का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, बस अब दोनों को माइनस कर लीजिए। तो आप देखिए क्या आपको दिख रहा है यहाँ पर कि सेवेंटी फोर का स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो सेवेंटी फोर का अगर हम स्क्वायर की बात करते हैं तो कितना हो जाएगा बताइए, आप निकाल सकते हैं आराम से, उनचा कितना हो जाएगा, चौवन छिहत्तर हो जाएगा। ठीक है, चौवन छिहत्तर इसका निकल कर आ जाएगा। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं चौवन चौवन छिहत्तर फाइव फोर सेवन सिक्स और माइनस माइनस क्या कर देंगे तो ट्वेंटी फोर का कितना होगा, तो पाँच सौ छिहत्तर हो जाएगा, पाँच सौ छिहत्तर। जब आप माइनस कर रहे होंगे तो आपके सामने कितना आएगा, तो आप कहेंगे कि माइनस करने के बाद आपके सामने उनचास सौ आएगा, यानी कि कितना इसका निकल कर आ गया, सत्तर वैल्यू इसका निकल कर आ गया। इतना तो क्लियर है, इतना आपको पता होना चाहिए। अब देखिए क्या, आप यहाँ पर आप देख लीजिए कि इसका जो वैल्यू है वो सत्तर निकल कर आ गया और एक ये सेवेंटी फोर दिया हुआ था। तो हम अगर आयत का क्षेत्रफल निकालते हैं तो क्या होता है बताइए, तो आप कहेंगे कि लंबाई गुने चौड़ाई होता है, लंबाई गुने चौड़ाई होता है, ये इसका होता है। तो देखिए सत्तर और चौबीस को आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, सत्तर और चौबीस को आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना मिल जाएगा, देखिए सच्चों के अट्ठाईस, आठ, दो सात दूनी चौदह और दो सोलह, तो आपके सामने मिल जाएगा कितना, सोलह अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर होगा। ठीक है, आप खुद सॉल्व करेंगे तो बहुत ईजिली कर सकते हैं, आप वीडियो को पॉज करके और ख़ुद भी सॉल्व करने की कोशिश क्या करें। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं और ये भी काफ़ी ईजी है, इसका आंसर आपको बताना है। देखिए दिया हुआ है रूट थ्री का वैल्यू दिया हुआ है, उसका वैल्यू फाइंड आउट करना है कि क्या वैल्यू होगा। तो देखिए बड़े ही आसानी से आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या कह सकते हैं हम कि इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए सत्ताईस को आप क्या लिख सकते हैं, तो आप इसके अंदर लिख सकते हैं थ्री इंटू नाइन। ठीक है, तो नाइन एक स्क्वायर हो जाएगा, नाइन क्या हो जाएगा, हो जाएगा स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर स्क्वायर रूट मिलेगा, आगे निकल जाएगा थ्री हो जाएगा। ठीक है, यानी कि आप सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं थ्री रूट थ्री लिख सकते हैं। ठीक है, अब उसके बाद देखिए तैंतालीस, अंडर रूट तैंतालीस है, इसको आप एटी वन इंटू थ्री लिख सकते हैं क्या, बिल्कुल लिख सकते हैं। अल्टीमेटली आप इसको लिख सकते हैं नौ रूट थ्री लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहाँ पर दो तो पहले से है, तो नौ दूनी अठारह रूट थ्री हो जाएगा। क्लियर है, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। उसके बाद थ्री रूट थ्री तो है ही और माइनस फोर रूट थ्री हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, इतना तो दिया ही हुआ है। अब देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं, आसानी से समझने की कोशिश करेगा थोड़ा सा। अब देखिए अब आपको क्या करना है कि ये वाला टर्म देखिए माइनस होगा या नहीं होगा, बिल्कुल माइनस होगा। माइनस होने के बाद कितना बचेगा आप बताइए, तो आप कहेंगे कि यहाँ पर माइनस रूट थ्री बचेगा और माइनस रूट थ्री फिर इसमें से माइनस होगा तो कितना बचेगा, तो आप कहेंगे कि टू रूट थ्री होगा टू रूट थ्री होगा, बिल्कुल होगा। प्लस क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि एटीन रूट थ्री हो जाएगा, एटीन रूट थ्री हो जाएगा। यानी आप क्या कह सकते हैं कि अठारह और दो बीस, यानी कि बीस रूट थ्री हो जाएगा। और रूट थ्री का वैल्यू से आपको मल्टीप्लाई कर देना है, और रूट थ्री का वैल्यू कितना अभी हमने बात किया था, मतलब दिया हुआ है, ये क्वेश्चन में ही दिया हुआ है आपको। तो ट्वेंटी, ट्वेंटी इंटू क्या हो जाएगा बताइए, तो one point seven three two ये दिया हुआ है। जब इसको आप सॉल्व कर रहे होंगे तो कितना हो जाएगा, पहले आप दो से मल्टीप्लाई करिए तो you will get three point four six four, ठीक है। और फिर टेन से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये दशमलव यहाँ पर आपका आ जाएगा, यानी कि thirty four point six four इस प्रश्न का उत्तर होगा, ठीक है। देखिए ऐसा कौन सा ऑप्शन में आपको देखने को मिल रहा है, तो आप कहेंगे कि ऑप्शन नंबर डी में आपको दिखाई दे रहा है, और डी इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, जितने भी आप डी आंसर कर रहे हैं। मेरे ख्याल से बिल्कुल समझ आ गया होगा, तो डी इस प्रश्न का उत्तर होगा। बहुत आसान है, आप एक बार प्रयास करेगा तो निश्चित रूप से आप इसका आंसर कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने है और ये भी काफ़ी इजी है। देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि चौरानवे, चौबीस सौ और छब्बीस संख्याओं में से प्रत्येक संख्या में किस संख्या का योग किया जाना चाहिए ताकि परिणामी संख्या निरंतर अनुपात में हो, निरंतर अनुपात में हो, ऐसा हम कौन सा संख्या को जोड़ सकते हैं। तो देखिए वैल्यू हम पुट करते हैं, इसके ऑप्शन के थ्रू ही करते हैं तो आसान हो जाएगा। मतलब कि 94 यहाँ पर है और यहाँ 24 है, और निरंतर का मतलब ही यही होता है, ये हमने कर दिया। अब ऐसा कोई वैल्यू पुट करना है कि दोनों का रेशियो बराबर हो जाए। तो देखिए सबसे पहले हम ग्यारह लेके देखते हैं, राइट, ग्यारह दोनों में जोड़ के देखते हैं कि क्या होता है। हर जगह पे हम क्या करते हैं, ग्यारह जोड़ के देखते हैं और उसके बाद आगे हम चेक करेंगे ऑप्शन को। तो ऑप्शन के थ्रू करना आसान होता है, हालांकि हम इसको एक्स मानकर भी एक्स का वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं, लेकिन हम ऑप्शन के थ्रू कर रहे हैं तो ज़्यादा टाइम यहाँ पर सेव होगा। तो चलिए चौरानवे में हम जब ग्यारह को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि एक सौ पाँच हो जाएगा, और नीचे कितना हो जाएगा तो आप कहेंगे कि थर्टी फाइव हो जाएगा, राइट। उसके बाद उसी तरीके से ग्यारह सौ तो एक सौ ग्यारह हो जाएगा, और नीचे कितना हो जाएगा तो सैंतीस हो जाएगा, ठीक है। इसको आप कैंसिल करिए, कितना बार में कट रहा है तो आप कहेंगे कि तीन बार में यहाँ कैंसिल हो रहा है, और ये कितना बार में कैंसिल हो रहा है तो आप कहेंगे ये ग्यारह है ना, ग्यारह है, ये भी तीन बार में कैंसिल हो रहा है। तो देखिए बिल्कुल ये क्या, क्या हो गया, इक्वेट हो गया। तो आप कह सकते हैं कि ग्यारह इस प्रश्न का उत्तर होगा। हालांकि एक एक करके हम चेक कर रहे होते तो ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी आप बी आंसर कर रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न का उत्तर करिएगा। ये देखिए ये बहुत, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो थोड़ा ध्यान, ध्यान से देखिएगा। बहुत बार पूछा गया है कि एक बल्लेबाज सोलहवें मैच में कितना, तो इक्यासी रन बनाता है, और इस प्रकार प्रति मैच उसका औसत तीन क्या होता है, तीन से बढ़ जाता है। सोलहवें मैच से पहले उसकी औसत क्या थी। अब देखिए ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए हम क्या करते हैं, बहुत ही सिंपल है। आप ये समझिए कि सिक्सटीन्थ जो मैच है उसका सिक्सटीन्थ मैच का जो रन है वो कितना दिया हुआ है, तो इक्यासी दिया हुआ है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। लेकिन इससे पहले जो पंद्रह पारी हुआ है, इस पंद्रह पारी में हम मुझे नहीं पता कि उसका औसत क्या था, तो हम मान लेते हैं उसका औसत कितना था, एक्स था। उसका औसत कितना था, एक्स था। और आपको पता है ना कि मान के चलिए हम ऐसा कुछ लेते हैं X Y plus Z divided by three equal to three, है ना। यानी कि अगर आपसे पूछ दिया जाए कि X Y X Y Z का एक्स वाई जेड का क्या है, एवरेज तीन है, और एक्स वाई जेड का अगर आपको टोटल निकालना है, क्या निकालना है, टोटल निकालना है, तो टोटल निकालने के लिए आप क्या करते हैं कि जिसे आप डिवाइड कर रहे हैं, जितनी संख्या से डिवाइड कर रहे हैं और जितना जिसका एवरेज आया दोनों को आप मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना, तब यहाँ पर ये टोटल निकल कर आ जाता है। यानी कि आप देखिए क्या कि आपके पास टोटल पारी कितना है, टोटल पंद्रह पारी है और उसका एवरेज कितना दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है। लेकिन अगर हम पूछ ले कि टोटल पंद्रह पारियों का औसत कितना हो जाएगा, औसत नहीं बल्कि आप योग कह लीजिए, पंद्रह पारियों का योग कितना हो जाएगा, पंद्रह पारियों का योग, तो पंद्रह पारियों का योग आप कह सकते हैं कि ये टोटल पंद्रह पारी है और इसका औसत हमने एक्स मान लिया है, तो पंद्रह एक्स क्या हो जाएगा, इसका टोटल योग हो जाएगा। हम पंद्रह पारी का टोटल योग की बात कर रहे हैं और सोलहवां तो आपका दिया ही हुआ है, तो बस अब आसान हो गया। तो अब देखिए क्या कि टोटल पंद्रह पारी का टोटल योग कितना हो गया, तो आप कहेंगे कि पंद्रह एक्स हो गया, और, और सोलहवां कितना है, तो आप कहेंगे कि इक्यासी हो गया। टोटल मैच कितने, तो आप कहेंगे कि सोलह मैच है, बिल्कुल है। हमने पंद्रह का क्या एवरेज माना था, तो एक्स माना था, कितना बढ़ जाता है, तीन से बढ़ जाता है, तो लो भाई तीन से मैंने बढ़ा भी दिया। अब सॉल्व कर लीजिए, you will get answer. देखिए अब इसको सॉल्व करिए तो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि ये पंद्रह एक्स है प्लस इक्यासी इक्वल टू कितना हो जाएगा बताइए, तो सोलह एक्स प्लस सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा ना, सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा। इसको सॉल्व करिए तो कितना हो जाएगा, सोलह, ये पंद्रह एक्स एक्चुअली में, अब इसको माइनस करेंगे तो एक्स हो जाएगा और इधर माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, इक्यासी में से अड़तालीस माइनस करेंगे तो आपके पास तैंतीस हो जाएगा, ठीक है। यानी कि ये जो पंद्रह पारी का जो एवरेज है वो कितना निकल निकल कर आ गया, तो आप कहेंगे तैंतीस इसका एवरेज निकल कर आ गया। और बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बन जाएगा, तो आप कहेंगे कि ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर होगा और सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर होगा। जितने भी आप सी आंसर कर रहे हैं, सी इज़ करेक्ट वन. और देखिए ये वाला क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है, इसका भी आंसर बता दीजिएगा कि एक राशि तीन हज़ार रुपये पर दो वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज यानी कि सी आई और एस आई दिया हुआ है और ब्याज की वार्षिक दर क्या होगी ये आपसे पूछा हुआ है, ठीक है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर मूलधन भी दिया हुआ है, प्रिंसिपल भी आपको दे दिया है। अब देखिए इसको हम कैसे करेंगे, एक फार्मूला आपको हमेशा याद रखना है क्योंकि ये फार्मूला जब आप याद रखेंगे तो बहुत ही आसानी से जल्दी क्वेश्चन कर पाएंगे। जो सी आई है यानी कि कंपाउंड कंपाउंड इंटरेस्ट और जो सिंपल इंटरेस्ट है, ये दोनों का जो डिफरेंस है इक्वल टू क्या होता है, पी यानी कि मूलधन आर डिवाइडेड बाई हंड्रेड का स्क्वायर होता है। जब इस फॉर्मूला को आप याद रखेंगे तो बहुत ही आसानी से इस क्वेश्चन को हमेशा आप सॉल्व कर पाएंगे। तो देखिए दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा, यानी कि छः सौ कितना छः सौ छियानवे पॉइंट थ्री जीरो और यहाँ पर छः सौ साठ दिया हुआ है। दोनों को जब आप माइनस कर रहे होंगे तो आप कहेंगे क्या कि thirty six point three zero ये हो जाएगा दोनों का डिफरेंस इक्वल टू, देखिए पी का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है तो आप कहेंगे कि थ्री थाउजेंड दिया हुआ है, तीन हज़ार दिया हुआ है। आर तो मुझे पता ही नहीं है, बिल्कुल नहीं पता, और डिवाइडेड बाय हंड्रेड और ये इसका क्या है, स्क्वायर है, ठीक है। अब चलिए आगे सॉल्व करते जाइए तो आपके पास कितना दिया हुआ है तो आप कहेंगे कि thirty six point three zero आपके सामने है और ये डिवाइड में इधर आ जाएगा, ये वाला डिवाइड में आ जाएगा, कितना आ जाएगा तो आप कहेंगे कि थ्री थाउजेंड, ये लीजिए थ्री थाउजेंड आ गया और यहाँ पर क्या हो जाएगा आर बाई हंड्रेड हो जाएगा। अब देखिए क्या कि अगर आप इस पॉइंट को हटाते हैं तो उसके बदले आप यहाँ पर डबल जीरो दे सकते हैं। और ये देखिए चूँकि ये स्क्वायर है और इस स्क्वायर को अगर आप हटाते हैं तो यहाँ पर आप क्या दे सकते हैं, रूट दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं। उससे पहले आप थोड़ा सा कैंसिल कर लीजिए इसको, तो कैंसिल कर से कैसे करेंगे तो वन जीरो से वन जीरो कैंसिल हो जाएगा और तीन से जब करेंगे तो वन टू वन हो जाएगा, देख लीजिए ना वन टू वन हो जाएगा। और उसके बाद फिर क्या हो जाएगा तो आप कहेंगे कि ये भी थ्री से जब मल्टी मतलब कैंसिल कर रहे होंगे तो कितना हो जाएगा वन थाउजेंड हो जाएगा, वन थाउजेंड और एक और जीरो ना टेन थाउजेंड हो जाएगा एक्चुअली में। और ये देखिए रूट रूट इधर ले आया है ना तो इधर ये रूट है इक्वल टू क्या है तो कहेंगे आप हंड्रेड बाई मतलब आर बाई हंड्रेड है, ठीक है। इसको सॉल्व करिए तो एक सौ इक्कीस किसका होता है तो ग्यारह का होता है स्क्वायर और ये चार जीरो है तो दो जीरो हो जाएगा, बिल्कुल होगा क्योंकि हम इसका रूट निकाल रहे हैं तो आर बाई क्या हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा। और देखिए हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा तो आप कहेंगे कि आर का जो वैल्यू निकल कर आ गया ग्यारह परसेंट निकल कर आ गया और यही इस सवाल का उत्तर भी है जो पूछा हुआ था, ठीक है। तो आंसर क्या कर देंगे इसका, बिल्कुल ग्यारह, ग्यारह परसेंट इसका क्या हो जाएगा ब्याज होगा, यानी ऑप्शन नंबर क्या बनेगा बताइए, <clears throat> ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर है जितने भी आप ए आंसर कर रहे थे। बोलिए समझ आया कि नहीं? अगर समझ आया और अच्छा लग रहा है तो एक एक लाइक सभी लोग कर दीजिएगा और शेयर कर लीजिए और नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग सेशन है और अभी बहुत सारे क्वेश्चन आने बाकी हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं और ये देखिएगा ये अच्छा क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जा सकते हैं आपसे, ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि दो मजदूर ए और बी को प्रतिदिन कितना, तो प्रतिदिन टोटल कुल राशि सोलह सौ बीस रुपये का भुगतान किया जाता है। यदि ए बी को भुगतान की गई राशि का कितना है एक सौ सत्तर प्रतिशत भुगतान में पाता है तो बी को कितना भुगतान किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने बोला क्या है, आपको बोला ये है कि ए और बी को, ए और बी को कितना मिलता है संयुक्त रूप से, आप कहेंगे कि कुल राशि मिलता है सोलह सौ बीस रुपये, ये दिया हुआ है। उसके बाद क्या कह रहा है, उसके बाद कह रहा है कि ए बी को भुगतान की गई राशि का कितना है एक सौ सत्तर प्रतिशत भुगतान में पाता है। तो देखिए यहाँ पर एक्चुअली में कहा क्या रहा है कि बी के, बी की कितना, तो आप कहेंगे कि एक सौ सत्तर प्रतिशत, प्रतिशत मतलब डिवाइडेड बाई हंड्रेड कर दीजिएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा ए हो जाएगा। यही क्वेश्चन में बोला हुआ है। अब देखिए आपसे ए और बी का आप रेशियो निकाल लीजिए, तो ए और बी का जब आप रेशियो निकाल रहे होंगे तो आप क्या करेंगे, देखिए ये वाला हम ए को मतलब बी को उधर ट्रांसफ़र कर देंगे, है ना, कर दिए। तो यहाँ पर आपके सामने क्या निकल कर आ जाएगा, तो आप कहेंगे कि एक सौ सत्तर, एक सौ सत्तर बट्टा कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, यही होगा। जब इसको आप रेशियो में कन्वर्ट कर रहे हैं तो सेवनटीन बाई टेन आप कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। यानी कि आप कुल मिलाकर देखिए क्या कि यहाँ पर आपका वैल्यू क्या दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि ए और बी का संयुक्त रूप से दिया हुआ था सर, बिल्कुल दिया हुआ था, तो यानी कि ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, सेवनटीन प्लस टेन हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। और ये जो ट्वेंटी सेवन है, ये जो ट्वेंटी सेवन है ये किसके बराबर है, आप क्या कहेंगे, तो आप कहेंगे कि सोलह सौ बीस के बराबर है। किसके बराबर है, तो सोलह सौ बीस के बराबर है। और जब इसको आप कैंसिल कर रहे होंगे तो कितना बार में कटेगा बताइए, तो आप कहेंगे कि ये टोटल कितना बार में कट जाएगा, तो आप कहेंगे कि टोटल ये साठ बार में कट जाएगा, साठ बार में। एक यानी कि एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया, तो आप कहेंगे कि ये एक यूनिट का वैल्यू आपके सामने कितना हो गया, तो आप कहेंगे साठ हो गया। किसका पूछा हुआ है, बी का पूछा हुआ है, तो देखिए ए का वैल्यू कितना निकल कर है, कितना यूनिट, तो सेवनटीन यूनिट। और अगर हम बी का यूनिट की में बात करते हैं तो टेन यूनिट, और बी का ही पूछा हुआ है, तो एक यूनिट का वैल्यू हमारे सामने साठ निकल गया है, तो टेन यूनिट का निकालने के लिए आप टेन से मल्टीप्लाई कर लीजिए सिंपली, एंड you will get कितना, सिक्स हंड्रेड, और सिक्स हंड्रेड इस प्रश्न का सही उत्तर है। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर आप क्या चूज़ कर रहे होंगे, ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा, जितने भी आप ए आंसर कर रहे हैं। PDF आपको मिल जाएगा, डोंट वरी, PDF मिल जाएगा जहां से आप इसको प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न का उत्तर कर दीजिएगा, आपको इसका आंसर बताना है। ये एक सौ छब्बीस है, ठीक है, ये एक सौ छब्बीस है, तो आपको परेशान नहीं होना है। आपको बताना है कि एक व्यक्ति ने दस घंटे में एक सौ छब्बीस किलोमीटर की दूरी तय की है और वह आंशिक रूप से नौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से पैदल चला और आंशिक रूप से इक्कीस किलोमीटर पर घंटा की गति से साइकिल से यात्रा की। पैदल की गई यात्रा की दूरी आपको बताना है कि इसकी दूरी क्या होगी। तो देखिए यहाँ पर हम करेंगे क्या, आप समझिए कि यहाँ पर दो केस है, <clears throat> एक तो पैदल चल रहा है और एक साइकिल से चल रहा है। जो पैदल चल रहा है वो कैसे चल रहा है, तो आप कहेंगे कि नौ किलोमीटर पर आर से चल रहा है, और दूसरा जो ये चल रहा है साइकिल से वो इक्कीस किलोमीटर पर आर से चल रहा है। ये दो चीज़ें हमारे पास है। ऐसा करते हैं ना कि डिस्टेंस यहाँ पर टोटल डिस्टेंस हमारे पास कितना दिया हुआ है, एक सौ छब्बीस दिया हुआ है। तो दो अलग अलग केसेस है, तो एक को हम मान लेते हैं एक्स, तो ऑटोमेटिक दूसरा कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि one twenty six minus x हो जाएगा, यही होगा। तो ऐसा करते हैं कि सबसे पहला वाला हम ले लेते हैं पैदल वाला, तो हमने एक्स मान लिया था और इसका स्पीड कितना है, तो आप कहेंगे कि नौ किलोमीटर पर आवर है, बिल्कुल कहेंगे। उसके बाद दूसरा का वैल्यू आप कितना कहेंगे, तो आप कहेंगे कि वन ट्वेंटी सिक्स में क्या कर देंगे, आप एक्स को माइनस कर देंगे, क्योंकि एक्स तो यहाँ पर हमने ले लिया है ना, और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, तो इसका चाल आपके सामने दिया हुआ है, कितना दिया है स्पीड, तो ट्वेंटी वन किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है।
और टाइम टोटल कितना है, तो देखिए यहाँ पर आपके पास टोटल टाइम जो है टेन आवर है, तो यहाँ पर टेन आवर हमने क्या ले लिया, समय ले लिया। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए आप ऐसे भी जानते हैं ना कि समय इक्वल टू क्या होता है, टाइम इक्वल टू क्या होता है, तो आप कहेंगे कि डिस्टेंस बाय स्पीड होता है, उसी का हमने यहाँ पर कैलकुलेशन किया है। अब देखिए यहाँ पर एलसीएम आप लीजिए तो नाइन और ट्वेंटी वन का एलसीएम कितना निकल कर आ जाएगा, तो आप कहेंगे कि सिक्सटी थ्री निकल कर आ जाएगा, नौ सत्ती तिरसठ और यहाँ पर सेवन एक्स हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आगे आप सॉल्व कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, इक्कीस दिया तिरसठ यानी कि तीन से, और एक सौ छब्बीस को आप तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि थ्री सेवेंटी एट आपके सामने निकल कर आ जाएगा। माइनस कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि थ्री एक्स, क्योंकि थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो दोनों में होगा ना, इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि टेन हो जाएगा, ठीक है, यही होगा। अब आगे सॉल्व करिए तो देखिए यहाँ पर आपके सामने सेवन एक्स है और यहाँ थ्री एक्स है, दोनों माइनस हो जाएगा, तो माइनस होने के बाद यहाँ पर कितना होगा, तो आप कहेंगे कि फोर एक्स हो जाएगा, इक्वल टू इक्वल टू देखिए आप इसको क्या करिए, ये वाला देख लीजिए और यहाँ प्लस ये है, इसके बारे में भी अभी हम सोच रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए, तो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे छः सौ तीस हो जाएगा, और ये वाला इधर माइनस में इधर आएगा तो क्या मतलब इधर ये प्लस में है ना, इधर आएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, तीन सौ अठहत्तर होगा ना, बिल्कुल होगा। और इसको जब आप माइनस कर रहे होंगे तो आपके सामने कितना निकल कर आ जाएगा, तो आप कहेंगे कि यहाँ पर देख लीजिए आपके सामने निकल कर आ रहा है दो, उसके बाद बारह पाँच, उसके बाद पाँच दो, ये आपके सामने निकल कर आ गया। जब आप इसको कैंसिल कर रहे होंगे, ये देखिए चार से कैंसिल कर रहे होंगे तो कितना हो जाएगा, छः चौके चौबीस, छः चौके चौबीस, कितना बच गया आपके पास, एक चार दिया बारह, तीन तैंतीस, यानी मतलब कि तिरसठ, तिरसठ आपके सामने निकल कर आ गया, यानी कि सिक्सटी थ्री एक्स का वैल्यू आपके सामने निकल कर आ गया। एक्स का वैल्यू कितना निकल कर आ गया, सिक्सटी थ्री आपका निकल कर आ गया। और आप अगर अगर ध्यान से देखिएगा तो ये देखिए पैदल वाला था, ये देखिए ये पैदल वाला था, और ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं वो क्या था, ये आपका क्या था बताइए, ये आपका साइकिल से था। तो पैदल वाला आपका डिस्टेंस कितना देखने को मिल रहा है, तो एक्स देखने को मिल रहा है, और अभी एक्स का ही वैल्यू हमने कितना निकाला था, तो सिक्सटी थ्री निकाला था, तो एक्स का वैल्यू कितना निकल कर आ जाएगा सिक्सटी थ्री, और सिक्सटी थ्री इस प्रश्न का उत्तर है, यानी ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, जितने भी सी आंसर कर रहे हैं। मजा आया? अगर मजा आया तो एक एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए, राइट। चलिए अब देखिए यहाँ पर क्या आपके सामने दिया है, ये भी काफ़ी ईजी है, बस थोड़ा सा आपको यहाँ भी दिमाग लगाना है। देखिए दो वर्ष में फिफ्टीन परसेंट प्रति वर्ष से अर्जित चक्रवृद्धि ब्याज इतना रुपीज़ दिया हुआ है, तो निवेश की गई राशि आपको ज्ञात करना है और बताना है कि कितना हो जाएगा। तो देखिए बहुत ही आसानी से इसको करते हैं सिंपल मेथड से। फिफ्टीन परसेंट को अगर हम रेशियो में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि फिफ्टीन बाई हंड्रेड यानी कि कितना हो जाएगा, थ्री बाई ट्वेंटी हो जाएगा, यही कहेंगे। यानी कि अगर उसका अगर उसका कितना मूलधन मतलब कि बीस है और तीन इंटरेस्ट है तो मिश्रधन कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे तेईस हो जाएगा। यानी कि इस मेथड को अगर अप्लाई करें बीस है तो कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा पहले वर्ष में, दूसरे वर्ष में फिर हो जाएगा बीस है तो तेईस हो जाएगा, ठीक है। इस मेथड को हम अप्लाई कर रहे हैं, काफ़ी ईजी होता है ये मेथड।
अब उसके बाद फिर क्या करना है आपको कि मल्टीप्लाई करने कर लेना है आपको, तो मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना हो जाएगा, तेईस को तेईस से जब आप मल्टीप्लाई कर रहे होंगे तो यूल गेट कितना, पाँच सौ उनतीस, ये होता है ना, पाँच सौ उनतीस होता है, बिल्कुल होता है। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए इसको कैलकुलेट करिए तो चार सौ हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। और यहाँ पर जो दिया हुआ है <clears throat> ये आपको क्या दिया हुआ है, तो आप देखिए ये आपको किसके बराबर दिया हुआ है बताइए, ये किसके बराबर दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि ये आपका चक्रवृद्धि ब्याज है, चक्रवृद्धि ब्याज है। और चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, तो आप देखिए क्या, आप देखिए क्या कि ये जो वैल्यू दिया हुआ है ये आपका दिया हुआ है प्रिंसिपल, ये प्रिंसिपल यानी कि मूलधन दिया हुआ है, और ये जो वैल्यू दिया हुआ है ये अमाउंट है यानी कि मिश्रधन है। तो अगर आपको क्या निकालना है, अगर आपको इंटरेस्ट निकालना है, खास करके यहाँ पर हम निकाल रहे हैं सी आई, अगर आपको निकालना है तो आप करते क्या है कि दोनों को माइनस कर देते हैं। वही तो करते हैं ना कि जो आपका टोटल मिश्रधन है और मूलधन है वो माइनस करने के बाद ही आपका क्या निकलता है, चक्रवृद्धि ब्याज निकलता है। तो बिल्कुल कर लीजिए वन ट्वेंटी नाइन, और यही वन ट्वेंटी नाइन का वैल्यू आपको कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि आपके सामने कितना दिया हुआ है बताइए, तो बीस जीरो चौंसठ जीरो इतना दिया हुआ है, आपको क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, परेशान नहीं होना है। इसको आप सॉल्व करिए, यानी कि एक यूनिट का जब आप वैल्यू निकाल रहे होंगे तो एक यूनिट का वैल्यू आपके सामने कितना निकल कर आ जाएगा, तो एक यूनिट आपके सामने निकल कर आ जाएगा वन सिक्स जीरो, यानी कि एक सौ साठ आपका एक यूनिट का वैल्यू निकल कर आ गया। आपसे पूछा क्या है, आपसे क्वेश्चन में पूछा है निवेश की गई राशि, यानी कि आपका वैल्यू जो पूछा हुआ है चार सौ का वैल्यू पूछा हुआ है। तो एक यूनिट का वैल्यू हमारे पास कितना निकल कर आ गया, तो आप कहेंगे कि आपके सामने एक सौ साठ निकल कर आ गया। तो चार सौ यूनिट का वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करेंगे, तो आप करेंगे क्या कि चार सौ को, चार सौ को क्या करेंगे, ये लीजिए चार सौ को आप एक सौ साठ से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि सोलह चौके चौंसठ में कितना जीरो, तो तीन जीरो, यानी कि सौ चौंसठ हज़ार सिक्सटी फोर थाउजेंड इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। बोलिए समझ आया कि नहीं? अगर आपको समझ आया तो एक एक बार सभी लोग लाइक कर दीजिएगा ईमानदारी से। चलिए तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा बताइए, तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा। जितने भी आप ए आंसर कर रहे हैं चौंसठ सौ इस प्रश्न का उत्तर होगा। बोलिए समझ आया? अगर समझ आया तो फटाफट से बता दीजिएगा कि आपको चीज़ें समझ आ गई हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। इसका आंसर तो आप सभी को बताना चाहिए। देखिए बता दीजिएगा इसका आंसर क्या बनेगा। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है आपको कि दो और चार का एलसीएम आप ले लीजिए तो चार हो जाएगा। उसके बाद और क्या कर सकते हैं बताइए, और क्या कर सकते हैं फटाफट से बताइए सभी लोग। तो चार एलसीएम ले लिए तो पाँच दूनी दस हो जाएगा, ये दस एक्स हो जाएगा, देख लीजिए ये दस एक्स हो जाएगा। माइनस माइनस हम क्या कर सकते हैं, तो आप देख लीजिए कि एज इट इज़ है ये, मतलब चार है तो कोई इसमें बदलाव होगा नहीं। तो ऐसा करिए कि आप अंदर सभी को मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये वाला फाइव का टर्म को अंदर ले जाइए। तो आप क्या कह सकते हैं, आप कह सकते हैं कि छः पचे तीस एक्स, छः पचे तीस एक्स और प्लस माइनस फिर ये माइनस हो जाएगा, अंदर चला जाएगा। उसके बाद नाइन फाइव जो फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव बाई ये टू हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्वल टू कितना है, तो आप कहेंगे कि इक्वल टू सेवन आपका दिया हुआ है, seven by eight, seven by eight दिया हुआ है, ये आपका क्वेश्चन में है।
अब देखिए इसको आगे सॉल्व कर रही है तो आप कहेंगे क्या कि इसको इसको कैंसिल कर देते हैं, दो बार में ये कैंसिल हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। ये दस एक्स है एक्चुअली में, ये दस एक्स है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप जब माइनस कर रहे होंगे तो आपके सामने कितना आएगा, तो आप कहेंगे कि यहाँ पर आपके सामने आ, आ जाएगा minus twenty x, minus twenty x equal to क्या हो जाएगा बताइए, तो आप कहेंगे कि सेवन बाई टू तो पहले से है ही, ये वाला जो टर्म आप देख रहे हैं माइनस पैंतालीस बाई दो, तो माइनस फोर्टी फाइव बाई टू ये इधर आ जाएगा। और जब इसको आप सॉल्व कर रहे होंगे तो कितना हो जाएगा, तो बताइए कि ये जो माइनस ट्वेंटी एक्स है इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि ये दो तो एलसीएम हो जाएगा, दो एलसीएम हो जाएगा और पैंतालीस और सात कितना हो जाएगा, बावन हो जाएगा। जब इसको आप कैंसिल कर रहे होंगे तो you will get twenty six, ठीक है। फिर इसको आप टू से मल्टीप्लाई कर, मतलब कैंसिल कर रहे होंगे तो ये दस बार में और ये कितना बार में, तेरह बार में, यानी कि एक्स का अल्टीमेटली आपके पास वैल्यू कितना आ गया, तो आप कहेंगे कि माइनस तेरह बटा दस आ गया। ये वाला माइनस इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, तो ये वाला माइनस इधर शिफ्ट हो गया, यानी कि इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि माइनस तेरह बाई दस इस प्रश्न का उत्तर है, ठीक है। माइनस तेरह बाई दस आपको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो आप कहेंगे कि ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है और बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। बोलिए समझ आया? अगर सम-, समझ आ रहा है तो एक एक लाइक करते जाइएगा और जितने भी नए लोग हैं जो चैनल पर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, एक तो वैल्यू पुट करके हम कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो डायरेक्ट फार्मूला को पुट करके भी इसका वैल्यू आप निकाल सकते हैं। देखिए सिंपल में आप देखिए कि दो यहाँ पर लाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो आप कहेंगे कि नौ में से सात को आप माइनस कर सकते हैं, तो देख लीजिए कि आपका दो आ गया, ठीक है। ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि ये भी वैल्यू सेटिस्फाई करे। तो कितना हो जाएगा, नौ का जब आप क्यूब निकालते हैं तो कितना होता है, आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए तभी आप जल्दी कर पाएंगे, तो सात सौ उनतीस हो जाएगा माइनस। अब बताइए कि टोटल सात का क्यूब क्या होता है, तो आप कहेंगे कि तीन सौ तैंतालीस होता है, और दोनों को जब आप माइनस करेंगे तो कितना मिल रहा है, तीन सौ छियासी मिल रहा है। यानी ए और बी का वैल्यू आपको मिल गया नौ सती तिरसठ, और तिरसठ इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। लेकिन ये सोचने में थोड़ा सा आपको वक्त लग सकता है, उससे अच्छा है कि आप फॉर्मूला को पुट कर लीजिए। मैं एक और मेथड बता देता हूँ ताकि आप बिल्कुल परेशान ना हो। तो क्या होता है, ए माइनस बी का होल क्यू इक्वल टू क्या होता है, तो आप कहेंगे कि A cube minus B cube minus three minus है ये three A B into A minus B, यही फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूला में आप पुट करिए, आपके सामने आ जाएगा। तो देखिए ए माइनस बी का दो वैल्यू दिया है और दो का क्यूब कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे एट हो जाएगा। A cube minus B cube का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि थ्री एटी सिक्स दिया हुआ है, ठीक है। ए बी, ए बी तो निकालना ही है, ए माइनस बी दिया हुआ है आपको, आपके पास कितना दिया हुआ है, तो आपके पास दो दिया हुआ है, ये माइनस में है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए हम करेंगे क्या, अब इसको आगे आप सॉल्व करने की कोशिश करिए तो ये कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे ये आपके सामने कितना हो जाएगा, तो सिक्स या थ्री ए बी हो जाएगा, थ्री ए बी हो जाएगा। देखिए एक बार मैं ठीक से पुट कर देता हूँ आपको, यहाँ ये तो आठ हो जाएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि A minus B Q, A cube minus B cube का वैल्यू कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि टोटल थ्री सिक्सटी एट दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या है, तो आप कहेंगे कि माइनस है, तो माइनस हमने दे दिया। ए थ्री तो रहेगा फार्मूला में है, ए बी को फाइंड आउट करना नहीं पता, और ये ए माइनस बी का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, दो दिया हुआ है, ठीक है। तो आप देखिए क्या कि ये वाला जो टर्म आप देख रहे हैं, ये वाला टर्म ये कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि सिक्स ए बी हो जाएगा, यानी कि ये वाला टर्म आपका सिक्स ए बी हो गया। तो आप ऐसा करिए कि ये माइनस में है ना, इधर ले आइए, यानी कि six A B equal to क्या हो जाएगा, अगर आप इसमें आठ माइनस कर देंगे तो आपके पास ये देखिए ना, इसमें अगर आप आठ को माइनस कर देंगे तो कितना निकल कर आ जाएगा आपके सामने, तो आप कहेंगे कि तीन सौ अठहत्तर आपके सामने निकल कर आ जाएगा, तीन सौ अठहत्तर ही आएगा, बिल्कुल आएगा। अब क्या करिए, आप इसको सॉल्व कर लीजिए, यानी कि सिक्स से आप कैंसिल कर दीजिए तो कितना बार में कटेगा, छः छः छत्तीस, छः तिया अट्ठारह, यानी कि अल्टीमेटली सिक्सटी थ्री ही आपका आंसर आ रहा है। तो या तो आप क्या कर सकते हैं, या तो आप वैल्यू पुटिंग से कर सकते हैं, या इस फॉर्मूला को पुट करके भी आंसर निकाल सकते हैं। आंसर आपके सामने है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तिरसठ इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इसको क्या करेंगे, ऐसे क्वेश्चन को क्या करना रहता है, देखिए ध्यान से कि एक भिन्न अपने व्युत्क्रम के दुगने से कितना है, माइनस वन बाई सिक्स अधिक है, वह भिन्न क्या है। अब आपको एक्स वाई मानने की ज़रूरत नहीं है, आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है तो चारों ऑप्शन को आप क्या करिए कि चेक करके देखिए कौन सेटिस्फाई कर रहा है, जो सेटिस्फाई कर रहे करेगा वही इसका आंसर होगा। और ऐसे क्वेश्चन को आप हमेशा ना चौथा नंबर से चेक करना शुरू करिए, ठीक है। चौथा फिर तीसरा दूसरा ऐसे करके चेक किया करिए, आसान पड़ता है क्योंकि ज़्यादातर केस में आपको डी सी ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि पहला और दूसरा लोग चेक करते रह जाते हैं, फिर तीसरा फिर चौथा ऐसे करते हैं, इसलिए आप लास्ट से चेक करने की कोशिश करिए। तो क्या कह रहा है कि एक भिन्न, एक भिन्न, ठीक है, इस भिन्न को मैंने ले लिया, कितना ले लिया, तो आप कहेंगे कि चार बटा तीन ले लिया, ठीक है। व्युत्क्रम के दुगने से, व्युत्क्रम के दुगने से यानी कि ये कितना हो जाएगा, व्युत्क्रम यानी कि तीन बटा चार हो जाएगा, दुगना ये लीजिए दुगना भी हमने कर दिया, से कितना अधिक है तो माइनस माइनस एक बटा छः है, अधिक है मतलब यहाँ पर माइनस करना होगा, इक्वल टू कितना है तो आप कहेंगे कि माइनस वन बाई सिक्स है, ठीक है। अब इसको सॉल्व करिए, अगर ये सेटिस्फाइड कर दिया तो यही इसका आंसर होगा। तो देखिए देखते हैं, तो चार तीन यानी कि बारह इसका एलसीएम हो जाएगा। अब इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह हो जाएगा, माइनस फिर इसको जब आप ये कर रहे होंगे तो चार तिया बारह, चार तिया बारह, ठीक है, ये देखिए चार तिया बारह और तीन दूनी छः, यानी कि छः तिया अट्ठारह हो जाएगा आपके सामने, ठीक है। तो अब देखिए क्या, जब इसको आप सॉल्व कर रहे होंगे तो सोलह में अठारह माइनस होगा तो कितना बचेगा, माइनस दो बाई ट्वेल्व हो जाएगा, और इसको जब कैंसिल करेंगे तो one by minus one by six आ रहा है, यानी कि ये बिल्कुल फुल्ली सेटिस्फाई कर रहा है। अगर ये फुल्ली सेटिस्फाइड कर रहा है तो इसका आंसर क्या बनेगा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी ही इस प्रश्न का उत्तर होगा। हालांकि आप और भी चेक कर सकते हैं, आगे चेक करने की आवश्यकता नहीं है, अगर आपका यहीं पर सेटिस्फाइड हो गया है तो डी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगर सेटिस्फाई नहीं करता तो अगला हम ऑप्शन चेक कर रहे होते।
चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन का, ये समांतर श्रेणी का एक प्रश्न है। काफ़ी टेंथ में आपने पढ़ा भी होगा और वैसे बहुत बहुत बार आपने पढ़ा भी होगा। देखिए एक समांतर श्रेणी यानी कि एपी में प्रथम कितने सैंतालीस पदों का योग क्या दिया हुआ है, क्या है ये पूछा हुआ है। यदि पहला पद यानी कि पहला टर्म जो दिया हुआ है वो माइनस फिफ्टी दिया हुआ है और उसका अंतिम पद जो दिया हुआ है, लास्ट टर्म जो दिया हुआ है वो नाइन्टी एट दिया हुआ है। अब बड़े आराम से समझिएगा, हम लोग फॉर्मूला क्या निकालते थे आपको याद है, जब हम उसका टोटल टर्म निकाल रहे होते थे तो N by two, N by two और अगर आपका पहला टर्म दिया हुआ है तो पहला टर्म को हम ए मान लेते हैं और लास्ट टर्म को क्या मानते हैं, ए एन मानते हैं। और इसी फॉर्मूला में आप डायरेक्ट पुट कर दीजिए, you will get answer. ठीक है, तो चलिए इसको पुट करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि आगे क्या होता है। तो एन टर्म यानी कि टोटल आपके पास टर्म की संख्या कितनी है, तो आप कहेंगे कि फोर्टी सेवन है, यानी कि फोर्टी सेवन डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा। और ए का वैल्यू देखिए माइनस पचास दिया हुआ है, ये देखिए माइनस पचास दिया हुआ है, आपको ध्यान रखना है कि माइनस पचास आपका दिया हुआ है, माइनस फिफ्टी दिया हुआ है। उसके बाद देखिए लास्ट टर्म आपका नाइन्टी एट दिया हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसको सॉल्व करिए आगे, आगे जब हम सॉल्व कर रहे होंगे तो आप कहेंगे कि forty seven divided by two into, जब इसको माइनस करेंगे तो इतना निकल कर आ जाएगा, तो आप कहेंगे कि फोर्टी एट निकल कर आ जाएगा। ठीक है, कैंसिल करिए दो से, तो कर दिए तो ट्वेंटी फोर हो जाएगा। यानी कि आप क्या कह सकते हैं कि आप फोर्टी सेवन को ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई कर लीजिए, और मल्टीप्लाई करने का मेथड आप जानते हैं कैसे करते हैं। तो देखिए सच्चों के अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, सोलह, तीस और दो बत्तीस, सात में तीन, और कितना हो जाएगा आठ, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, यानी कि ग्यारह अट्ठाईस इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ग्यारह अट्ठाईस इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। ऐसा कौन से ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है, तो आप कहेंगे कि ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। So option number B should be correct answer. ठीक है, बोले समझ आया कि नहीं? अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आप बड़े ही आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा इसको सॉल्व कैसे करना है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए इजी है, बहुत ईजी है। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि नली पी वन, नली पी वन किसी टंकी को नली पी टू के मुकाबले तीन गुना तेजी से भरता है, तीन गुना तेजी से भरता है, यानी कि पी वन दिया हुआ है आपके पास और पी टू दिया हुआ है। ठीक है, पी वन बोल रहा है तीन और ये एक है, दोनों नलियाँ एक साथ कितने मिनट में, तो दोनों एक साथ टंकी को छत्तीस मिनट में भर देते हैं। और नली पी टू को टंकी भरने में कितना समय लगेगा ये पूछा हुआ है। तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि दोनों को, दोनों को कितना लग रहा है, तो तीन और एक चार लग रहा है। यानी कि जब अगर आप टोटल यहाँ पर वर्क निकाल रहे हैं, टोटल अगर आप निकाल रहे हैं, टोटल <clears throat> काम इसका निकालना चाहे, टोटल वर्क निकालना चाहे तो आप कितना कह सकते हैं, तो ये इसका कैपेसिटी है ना, तो टोटल काम निकालने के लिए आप थर्टी सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, और किसका पूछ रहा है तो पी टू को, और पी टू का वैल्यू आपको आपके पास देखिए कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि वन दिया हुआ है, तो वन से आप डिवाइड कर दीजिए। ठीक है, यही इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा।
तो चलिए इसको मल्टीप्लाई करिए तो कितना हो जाएगा, छः चौके चौबीस, चार दूनी मतलब चार तिया बारह और दो चौदह, यानी कि one forty four, one forty four इस प्रश्न का उत्तर होगा। तो जितने भी आप आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर कौन सा, सी, तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। कई मेथड है, आप अलग अलग मेथड से आप सॉल्व कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और ये देखिए, ये देखिए एकदम बिल्कुल सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन पूछा गया है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और ज़बरदस्त है। देखिए सबसे पहले अगर एक त्रिभुज आप इस तरीके से बना ले, ठीक है, ये लीजिए मैंने एक त्रिभुज बना लिया है और ए का निर्देशांक आपका दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे ये देखिए ये दिया हुआ है, बी का दिया हुआ है ना, तो मान के चलिए कि आपका ए और बी का दिया हुआ है, तो ए इधर कर लेते हैं और बी का इधर कर लेते हैं, राइट। चलिए तो ए बी का क्रमशः कितना दिया हुआ है, तो सबसे पहले आपके पास दिया हुआ है कि फोर माइनस वन, आप क्या कहेंगे कि फोर माइनस वन इसका एक्स वाई का वैल्यू दिया हुआ है, और यहाँ पर बी का कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि फोर और टू दिया हुआ है, ये देखिए फोर और टू दिया हुआ है। और इसका जो बीच का केंद्रक है गैस, ये बीच का जो केंद्रक है उसका भी निर्देशांक आपका दे दिया है, कितना दे दिया है, तो आप कहेंगे कि इसका भी वैल्यू आपके सामने कितना निकल कर आ रहा है, तो देख लीजिए तीन और दो दिया हुआ है, तीन और दो दिया हुआ है। आपका सी का नहीं पता, यही तो निकालना है, यही तो निकालना है, यानी कि एक्स और वाई का वैल्यू आपके सामने यहाँ पर निकालना है। और आप जानते हैं नहीं कि जो केंद्रक में होता है, जो बीच में आपका सेंटर में होता है, ये वाला निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि तीन को, ये तीनों का जो एक्स का जो वैल्यू दिया हुआ है उसे हम इक्वेट कर देते हैं ऐड करके, ठीक है, और उतना से डिवाइड कर देते हैं जितना दिया हुआ है। देखिए सबसे पहले आप समझ लीजिए ये जो तीन आपका सेंटर में दिया हुआ है, ये तीन किसके बराबर होगा, ये तीनों का ए बी सी का जो पहला है, जो एक्स वाला वैल्यू है, ये तीनों ही वैल्यू को हम क्या करेंगे, जोड़ लेंगे। तो देखिए ये तो पता नहीं है, तो एक्स जोड़ेंगे, इसका एक्स का वैल्यू कितना है, तो आप कहेंगे कि चार है, इसका कितना है तो इसका भी कहेंगे कि चार है, इसका भी चार है, और डिवाइड कितना से करना होगा, तो आप कहेंगे कि तीन से डिवाइड कर रहे होंगे, तीन से डिवाइड कर रहे होंगे। अब देखिए एक्स का वैल्यू आप यहाँ पर निकालने की कोशिश करिए तो कितना हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पर आप तीन को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, तीन तीन नौ और चार चार आठ, तो नौ में से आठ जाएगा तो कितना बचेगा, एक बचेगा। यानी आप कह सकते हैं कि जो एक्स का वैल्यू आपके सामने निकल कर आया वो कितना निकल कर आ गया, एक निकल कर आ गया। इतना तो आप कर ही सकते हैं। उसके बाद देखिए फिर y वाला टर्म आपके पास कितना है जो सेंटर में है, तो आप कहेंगे कि दो है, दो है, बस उसी तरीके से करिए दो, तो y तो नहीं पता, y की जगह पर y पुट करेंगे, कौन वाला y है, तो ये वाला देखिए, ये वाला y है जो यहाँ पर हमने y लिया था, ये वाला y टर्म है, ठीक है, y ले लिए। और y लेने के बाद अब देखिए क्या कि आपका यहाँ पर y का टर्म है माइनस वन है, तो यहाँ पर आप कहेंगे कि माइनस वन है, ठीक है भाई, माइनस वन हमने ले भी लिया है। और उसके बाद फिर आप कहेंगे क्या कि यहाँ पर दो है, तो ठीक है भाई, मैंने यहाँ पर दो भी ले भी लिया है। और डिवाइड कितना से करना पड़ेगा, तो आप कहेंगे कि तीन से डिवाइड करना पड़ेगा, तीन से डिवाइड करना पड़ेगा। अब देखिए y का वैल्यू आपको आपके सामने यहाँ पर करके, हाँ, यहाँ पर निकल कर क्या आ जाएगा, तो आप कहेंगे कि देखिए यहाँ पर तीन दूरी छः हो जाएगा, और यहाँ पर जब माइनस करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा, यानी कि आप देख लीजिए यहाँ पर आपके सामने पाँच निकल कर आ गया। सॉल्व करेंगे तो पाँच आपके सामने मिलेगा। यहाँ पर x का वैल्यू कितना निकल कर गया तो वन, और y का वैल्यू कितना निकल कर गया आ गया फाइव। तो आप कह सकते हैं कि c का जो निर्देशांक होगा वन और फाइव होगा, वन और फाइव होगा, और यही इस प्रश्न का उत्तर भी है। बोलिए समझ आएगा नहीं?
सभी लोग एक बार कमेंट कर दीजिए समझ आया कि नहीं समझ आया। तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न का उत्तर होगा जितने भी आप बी आंसर कर रहे हैं। खुद दो तीन बार आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे, खुद भी एक बार वीडियो को पॉज करके देख रहे होंगे, अगर आपको आपसे नहीं बनता है तो आप दोबारा से सॉल्व करेंगे तो आपको तुरंत समझ आ जाएगा, ठीक है। एक एक लाइक सभी लोग करते जाइएगा अगर सेशन आपको अच्छा लग रहा है। नए लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है और ये भी इंटरेस्टिंग और काफ़ी इजी है। देखिए त्रिभुज एक्स वाई जेड मतलब एक्स जेड वाई का जो अंतः केंद्र है वो आई है, आई मान लिया है। अभी हम फिगर ड्रॉ करेंगे तो आपको समझ आएगा। उसके बाद देखिए आपका एक्स वाई जेड का वैल्यू पचास डिग्री दिया हुआ है। उसके बाद एक्स जेड वाई का फोर्टी डिग्री दिया हुआ है और आपको वाई आई जेड का निकालना है। देखिए इसको हम कैसे करेंगे, बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, समझिएगा। सबसे पहले हम क्या बनाते हैं, एक त्रिभुज बना लेते हैं, एक ट्रायंगल बनाते हैं। कौन सा बनाना है आपको, तो आप कहेंगे कि एक्स वाई जेड आपको बनाना है, ठीक है। और क्या है कि आई इसका केंद्र है, ठीक है भाई, आई हमने इसका केंद्र बना दिया है, आई इसका केंद्र बन गया। अब क्या कह रहा है आपको, कह रहा है आई अगर केंद्र बन गया है तो इस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। ये लीजिए मैंने कर दिया है। और आपके सामने दिया हुआ है X Y Z, X Y Z ये वाला वैल्यू कितना दिया हुआ है, तो ये वाला वैल्यू आपके सामने दिया हुआ है पचास डिग्री, देखिए ना पचास डिग्री दिया हुआ है, तो ये पचास डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं तो X Z Y, X Z Y यानी कि ये वाला वैल्यू जो दिया हुआ है आपके सामने, ये वाला वैल्यू, ये देखिए ना ये वाला वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, तो फोर्टी डिग्री दिया हुआ है। तो आप कहेंगे कि ये वाला वैल्यू फोर्टी डिग्री दिया हुआ है। तो आप बताइए सिंपल सी बात, <clears throat> अब सिंपल सी बात बताइए कि ये वाला वैल्यू दिया हुआ है, ये वैल्यू दिया हुआ है, तो क्या आप ये वाला वैल्यू नहीं निकाल सकते? बिल्कुल निकाल सकते। कैसे निकाल सकते हैं? तो त्रिभुज के तीनों कोनों का योग कितना होता है, तो एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो आप देखिए क्या कि चालीस और पचास नब्बे डिग्री हो गए, तो कितना बच गया, ये तो नब्बे डिग्री बच गया, तभी तो टोटल एक सौ अस्सी डिग्री होगा। तो एक्स का जो वैल्यू निकल कर आ गया वो कितना निकल कर आ गया, टोटल नब्बे डिग्री निकल कर आ गया। और अब ध्यान से देखिए, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि ये वाला एंगल, सेंटर वाला अगर एंगल जो होता है वो किसके बराबर होता है, एक फार्मूला होता है। तो सेंटर वाला फार्मूला को हम इसको मान लेते हैं आई, आई एंगल कह देते हैं इसको। तो एंगल आई इक्वल टू अब क्या कह सकते हैं, एंगल आई इक्वल टू आप कह सकते हैं कि इसमें जो होता है कितना होता है, नब्बे, नब्बे प्लस थीटा बाई टू होता है, थीटा बाई टू होता है, ये इसके बराबर होता है। अब देखिए आई का, इसी का वैल्यू एग्जैक्टली मुझे निकालना भी है और नब्बे डिग्री आपका दिया हुआ है और थीटा हमने कितना निकाल लिया था, तो देखिए यही वाला ये थीटा है, ये वाला जो वैल्यू है यही क्या है, यही थीटा है, और इसका वैल्यू हमने निकाल लिया है कितना, तो नब्बे निकाल लिया है। तो नब्बे डिवाइडेड बाई टू, तो आप कहेंगे क्या, आप कहेंगे कि ये तो नाइन्टी हो गया, और फिर नब्बे को दो से जब हम डिवाइड कर रहे होंगे तो यहाँ पर पैंतालीस मिल जाएगा, यानी कि एक सौ पैंतीस इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, एक सौ पैंतीस डिग्री।
ठीक है, 135 डिग्री जितने पे आप आंसर करना चाह रहे हैं 135 डिग्री इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपको दिखाई दे रहा है और ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर है। बोलिए समझ आया? बिल्कुल समझ आया होगा। नहीं समझ आया तो एक बार दोबारा से देखिएगा या ख़ुद से बनाने की कोशिश करिएगा, चीज़ें आपको निश्चित रूप से समझ आ जाएंगी। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने है कि त्रिभुज ए बी सी में ए बी और बी सी भुजाओं डी और ई दो बिंदु हैं, जिसमें डी ई और बी सी दोनों एक दूसरे के समानांतर हैं और आपको बताना है कि ए डी और डी बी का रेशियो भी दे दिया है, वन अनुपात थ्री दिया हुआ है और ए बी सी का क्षेत्रफल भी दे दिया है अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर और चतुर्भुज जो बन रहा है बी बी डी ई सी उसका क्षेत्रफल निकालना है। तो देखिए सबसे पहले हम ड्रॉ करते हैं, ऐसा आपको कुछ समझ नहीं आने वाला है। तो देखिए सबसे पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं, एक त्रिभुज हमने ड्रॉ कर लिया ए बी सी, ठीक है। उसके बाद बी सी और ए सी पर, ठीक है, क्या कह दिया है आपका ए सी, ए बी और ए सी पर, ए बी और ए सी पर डी और ई है, ये दीजिए, ये दो आपका मिल गया, यानी कि डी यहाँ पर हो गया आपका, ई यहाँ पर हो गया, ये दोनों समानांतर है, किसके, ये डी और बी सी समानांतर है, ये बोल दिया है। और, और क्या बताया है, और बताया है कि ए डी, ए डी का वन दिया हुआ है रेशियो और इसका थ्री दिया हुआ है, देखिए ना यहाँ पर दिया हुआ है वन रेशियो थ्री दिया हुआ है। अब आप देखिए क्या आपको पता होगा और ज़रूर पता होगा, हमने बताया भी और आप ख़ुद भी जानते हैं बहुत पहले से ही कि अगर हम ऐसा करते हैं कि ये वाला, ये वाला टोटल और ये वाला टोटल, आप जानते हैं क्या करते हैं, तो आपको पता है कि अगर ये भुजा का वैल्यू दिया हुआ है, ये भुजा का वैल्यू दिया हुआ है, ऐसे समझिए कि अगर हम ये कह लें कि area, area of A B C, A B C divided by area of, आप क्या कह सकते हैं, तो आप कह सकते हैं ये छोटा वाला एंगल आप देख लीजिए, ये छोटा वाला त्रिभुज देख लीजिए क्या हो जाएगा, A D E, A D E, A D E, यही कहेंगे आप। देखिए अब आपका ए बी सी में अगर आप ध्यान दीजिएगा ए बी सी, तो ये इसके स्क्वायर के बराबर होता है गैस, ये इसके स्क्वायर के बराबर होता है। अगर हम एरिया की जब भी बात करते हैं तो स्क्वायर हो जाता है, इसका स्क्वायर हो जाता है भुजा का। तो आप देखिए ए बी सी में देखिए आपका ए डी और डी बी, ए डी और डी बी यानी कि एक प्लस तीन आपके सामने आ रहा है, एक प्लस तीन आ रहा है। और ए डी ई, ये देखिए ए डी ई में आपका कितना आ रहा है, तो एक आ रहा है, तो यहाँ पर वन आ रहा है और ये तो स्क्वायर होगा ही क्योंकि एरिया है, जब एरिया है तो इसको भुजा का हम क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं। अब सिंपल में देखिए क्या कि ए बी सी का जो आपके सामने निकल कर आ गया, तो आप कहेंगे कि चार चौके सोलह और चार चौके सोलह हो जाएगा ना यहाँ पर, ये देखिए ये वाला जो टर्म है तीन और एक चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह हो जाएगा, तो आप कहेंगे कि सोलह ऊपर हो जाएगा और नीचे कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे कितना हो जाएगा, वन का स्क्वायर आपका वन हो जाएगा। तो आप ऐसे समझ लीजिए कि A B C, A B C का जो एरिया है आपके सामने सोलह निकल कर आ गया और A D E, A D E का जो एरिया है वो आपके सामने एक यूनिट निकल कर आ गया, यानी कि दोनों यूनिट को फॉर्म में निकला हुआ है। अब देख लीजिए, आप क्या देखिए, आपको देखना क्या है, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि अगर ये टोटल में से, अगर ये टोटल ए बी सी है, है ना, अगर ये टोटल में से आप किसको घटा दें, तो अगर आप इस वाले को घटा दें, ये वाला देखिए, अगर इस वाले को आप घटा देंगे तो आपके सामने क्या निकल कर आ जाएगा, तो आप कहेंगे कि ये वाला टोटल वैल्यू आपके सामने निकल कर आ जाएगा, ये वाला, और यही तो निकालना भी है। तो टोटल कितना है, तो टोटल 16 यूनिट है, और ये कितना यूनिट है, तो एक यूनिट निकला था अभी, तो अगर एक यूनिट को निकाल देते हैं तो कितना बच जाएगा, तो 15 यूनिट निकल कर आ जाएगा। और टोटल ए बी सी का कितना, कितना है, तो 16 यूनिट इक्वल टू देखिए कि दिया हुआ है वन एट्टी, सॉरी वन एटी दिया हुआ है, 80 दिया हुआ है। तो एक यूनिट का वैल्यू आप निकाल सकते हैं, तो कहेंगे कि सोलह पच्चीस अस्सी, एक यूनिट का वैल्यू आपके सामने 5 निकल कर आ गया, तो कितना यूनिट निकालना था, तो 15 यूनिट का वैल्यू निकालना था, तो आप कहेंगे कि पंद्रह पच्चीस पचहत्तर इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, जितने भी आप ऑप्शन नंबर ए चूज़ कर रहे हैं। बोलिए समझ आया? अगर समझ आया तो लाइक करिएगा, राइट। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का उत्तर होगा। अगला प्रश्न है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 19, और इसका आंसर तो मैं चाहूँगा कि आप लोग सभी लोग दें, क्योंकि निश्चित रूप से आप इसका आंसर कर सकते हैं अगर वैल्यू आपको डायरेक्ट याद है तो। देखिए यहाँ पर डायरेक्ट आप वैल्यू पुट करते जाइए, रूट टू, बिल्कुल रूट टू हो जाएगा। सेक 45 डिग्री, तो कोस 45 डिग्री का कितना होता है, तो रूट टू होता है, तो इसका क्या हो जाएगा, वन बाई रूट टू होता है ना सेक, कोस का, कोस 45 डिग्री का वन बाई रूट टू होता है, और इसी का रेसिप्रोकल यानी कि उल्टा होता है, तो उल्टा क्या हो जाएगा, तो रूट टू हो जाएगा। क्लियर है? प्लस है तो प्लस देंगे। उसके बाद देखिए one by root three, one by root three और टेन, टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू भी कितना होता है, वन बाई रूट थ्री होता है। बस आप इसको सॉल्व कर लीजिए, you will get answer. अब देखिए रूट दो को रूट दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो हो जाएगा और ये एक बट्टा तीन हो जाएगा। सॉल्व करिए तो सात बट्टा तीन आपको देखने को मिल रहा है। कौन सा ऑप्शन में, तो आप कहेंगे कि आपको ऑप्शन नंबर सी दिखाई दे रहा है और ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि त्रिभुज एक्स वाई जेड में वाई पर क्या है, समकोण है, और देखिए जेड का वैल्यू दिया हुआ है कितना, 45 डिग्री, और वाई जेड का लंबाई क्या होगा ये पूछा हुआ है, और यहाँ पर आपको दिया हुआ है क्या, जेड एक्स का वैल्यू दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर आपको करना क्या पड़ेगा कि एक फिगर ड्रॉ करते हैं, उससे सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। देखिए वाई पर समकोण है तो इसको ध्यान में रखते हुए एक समकोण भी हम बना लेते हैं ताकि ये थोड़ा सॉल्व करना आसान हो जाए। तो वाई पर है तो वाई हम मान लेते हैं, और इसको यहाँ पर एक्स मान लिए, यहाँ पर ये वाई मान लिए। आपके पास क्या दिया हुआ है, एक्स वाई जेड, इसको जेड मानना पड़ेगा, ये जेड मान लिए। अब देखिए आपके पास दिया हुआ है कि जो जेड है वो जेड जो है वो कितना है, तो 45 डिग्री है। तो ये वाला जो वैल्यू आपके सामने दिया हुआ है कितना है, तो आप कहेंगे कि ये 45 डिग्री है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। उसके बाद देखिए आपको वाई जेड, ये देखिए वाई और जेड, वाई और जेड, वाई जेड का वैल्यू क्या होगा ये आपको बताना है, ये आपको पता नहीं है, ये आपको फाइंड आउट करना है। और यहाँ पर जेड एक्स, ये देखिए जेड और एक्स, जेड एक्स का वैल्यू कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे कि जेड और ये वाला एक्स का वैल्यू 9 सेंटीमीटर दिया हुआ है।
जेड और एक्स का कितना वैल्यू दिया हुआ है, तो 9 सेंटीमीटर दिया हुआ है और आपको ये वाला फाइंड आउट करना है। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे बताइए। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए आप क्या कर सकते हैं कि आपको देखिए यहाँ पर ये कर्ण है यानी कि एच है, ये देखिए अगर ये, ये वाला एंगल है आपका तो ये आपका बी बनेगा, ये इसका बी बनेगा और ये इसका पी बनेगा। तो पी का तो मुझे लेना देना नहीं है क्योंकि ये निकालना ही नहीं है। मुझे अल्टीमेटली निकालना क्या है, मुझे निकालना है वाई जेड, ये वाला निकालना है। वाई क्या निकालना है, तो वाई जेड का वैल्यू निकालना है, यानी कि ये वाला टर्म को आपको निकालना है कि ये कितना होगा। तो देखिए करेंगे क्या बहुत आसानी से। तो आपका बेस और एच वाला कौन सा फार्मूला होता है, तो आप कहेंगे कि, अ, कोस होता है, बिल्कुल कहेंगे कि कोस 45 डिग्री इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो कोस 45 डिग्री इक्वल टू क्या हो जाता है, बी बाई एच हो जाता है। बी का वैल्यू नहीं पता तो हम, अ, जेड वाई या वाई जेड रख लेते हैं और 9 का वैल्यू यहाँ पर पुट कर देते हैं क्योंकि एच का वैल्यू दिया हुआ है 9 सेंटीमीटर, 9 हमने पुट कर दिया है। बस इसको आप सॉल्व कर लीजिए। तो कोस 45 डिग्री कितना होता है, तो कहेंगे वन बाई रूट टू होता है, इक्वल टू कितना हो जाएगा, तो जेड वाई डिवाइडेड बाई नौ हो जाएगा, नाइन हो जाएगा। 9 को जब आप इधर ले आएंगे तो ये 9 इधर आ जाएगा, यानी कि ये जो आपका वैल्यू निकल कर आ रहा है जेड वाई इक्वल टू वो नाइन बाई रूट टू आ रहा है और यही इस प्रश्न का उत्तर भी है। सो ये इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। तो कौन से ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है, तो आप कहेंगे कि ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। ठीक है, C should be correct answer. जितने भी आप सी आंसर कर रहे हैं, सी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छा लग रहा है तो एक एक बार सभी लोग लाइक कर दीजिएगा और जितने भी नए लोग हैं पहली बार देख रहे हैं सेशन को वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।